Everyone, welcome to English education. Students, हम पढ़ रहे हैं syntax और syntax में हम दो वीडियोस कंप्लीट कर चुके हैं जिसमें हमने नाउन के रूल्स को पढ़ा है और प्रोनाउन के रूल्स को पढ़ा है। और आज हम पढ़ने वाले हैं rulesofadjective. वो दोनों वीडियोस भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप rule of noun and rule of pronoun दोनों को पढ़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से इसमें बहुत सारी चीज़ें, छोटी-छोटी चीज़ें ऐसी बताई जाएंगी जो आपको दूसरे भी सेंटेंस बनाने के काम आएंगी। यानी कि ये कहा जा सकता है कि आप यहाँ पर केवल syntax ही नहीं पढ़ेंगे, दूसरी चीज़ें जो आप सेंटेंस में यूज़ करते हैं साथ ही साथ आप वो भी पढ़ने वाले हैं। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। ध्यान से इसको पढ़ेंगे बिना स्किप किए तो आप rulesofadjective को पूरी तरह से क्लियर कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Adjective मीन्स होता है विशेषण। तो rulesofadjective हम पढ़ने वाले हैं और Adjective का क्या काम है वो सभी आप जानते हैं। Comparison of adjective, comparison of degree का भी यूज़ हम यहाँ पर करने वाले हैं। उन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। कोई भी डाउट है तो आप क्लियरली पढ़ सकते हैं, क्योंकि सारी चीज़ें डिटेल में नहीं बताई जा सकती हैं। इनके केवल हम यहाँ पर रूल पढ़ेंगे कि किस तरह से syntax में हम Adjective के रूल्स को यूज़ करते हैं। अगर आप इनके बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो पांच वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलने वाला है, आप पूरा डिटेल में उसे पढ़ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा है rulesofadjective. Adjective प्राय उस नाउन से पहले आता है जिसकी यह विशेषता बताता है। ये सभी जानते हैं कि नाउन की विशेषता बताते हैं Adjective या प्रोनाउन की विशेषता को बताते हैं। तो यहाँ पर लिखे हुए हैं दो सेंटेंस, हम देख लेते हैं। Shilpa is a beautiful girl, ठीक है। तो गर्ल क्या है यहाँ पर नाउन है और नाउन से पहले यूज हुआ है adjective word beautiful. Second sentence है we saw a black snake. तो स्नेक कैसा है, ब्लैक है। तो स्नेक यहाँ पर हमारा नाउन है और ब्लैक यहाँ पर है Adjective वर्ड। तो यहाँ पर आपने देखा कि Adjective वर्ड जो है नाउन से पहले आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि जो हमारे Adjective वर्ड हैं वो नाउन के बाद आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कहा गया है लेकिन प्रिडिक्टिव में यह वर्ब के बाद आता है। प्रिडिक्टिव होता है टू रिलेटिव, ठीक है। तो यहाँ पर ये वर्ब के बाद आता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे हमेशा, तो आपका सेंटेंस गलत नहीं होगा। आगे देखते हैं, निम्न दशाओं में Adjective हमेशा नाउन के बाद आता है, ठीक है। बस एक प्रेडिक्टिव होता है, उसमें हमारा, हमारा जो Adjective वर्ड है वो वर्ब के बाद आता है। तो हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि किन दशाओं में जो Adjective है वो हमेशा नाउन के बाद आता है। यहाँ पर दिया गया है रूल नंबर ए, जब इसे टाइटल की तरह प्रयोग किया जाता है, किसे? Adjective वर्ड को एक टाइटल की तरह प्रयोग किया जाता है तो यह हमेशा नाउन के बाद आता है। हम अभी पढ़ रहे थे कि नाउन से पहले यूज़ किया जाता है, लेकिन कुछ दशाएँ ऐसी हैं जहाँ पर नाउन के बाद हम Adjective का यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए वो कंडीशन क्या है कि जब टाइटल दे दिया जाए, उपाधि दे दी जाए, तो यहाँ पर सेंटेंस है Ashok the great rule over the vast empire. ठीक है, तो यहाँ पर उपाधि दे दी गई है। Alexand Alexandra the great attacked Porus a brave warrior. ठीक है, आगे देखते हैं रूल नंबर बी, जब कई Adjective एक ही नाउन की विशेषता बताएँ, यानी कि एक ही नाउन की विशेषता के लिए कई Adjective वर्ड यूज हो, जैसे कि यहाँ पर बताया गया है Benazir was a lady wise honest and beautiful. तो यहाँ पर तीन Adjective वर्ड यूज किए गए हैं एक ही नाउन के लिए, तो यहाँ पर हमेशा नाउन के बाद इन Adjective वर्ड को यूज किया जाता है। यहाँ पर एक और सेंटेंस दिया गया है, sentence number two, we took our dinner pure and simple. तो यहाँ पर दो Adjective वर्ड हैं हमारे पास, प्योर एंड सिंपल, जो किसके लिए यूज हुए हैं? डिनर के लिए, यानी कि एक ही नाउन के लिए यूज किए जा रहे हैं दो Adjective वर्ड। तो ऐसी सिचुएशन में जो हमारे Adjective वर्ड होते हैं वो आते हैं नाउन के बाद। अब देखते हैं रूल नंबर सी, जब वर्ब प्लस प्रेजेंट पार्टिसिपल हो। प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है? वर्ब के साथ हम आईएनजी का यूज देख रहे हैं, तो देख लेते हैं the Taj Mahal is a beautiful worth seeing. ठीक है, तो वर्ड आ रहा है प्लस प्रेजेंट पार्टिसिपल आ रहा है। फिर है second rule, sorry second example, Shimla is the place worth living. Okay, समझ में आ गया होगा, जब यहाँ पर दिया गया है बिल्कुल सिंपल सी भाषा में दिया गया है, वर्ड प्लस प्रेजेंट पार्टिसिपल आया हो। आगे देखते हैं रूल नंबर डी, जब Adjective प्रेज, Adjective प्रेज क्या होता है? प्रेज आप सभी जानते हैं, प्रेज होता है शब्दों का एक ग्रुप जिसमें हम वर्ब का यूज नहीं करते हैं। ठीक है, तो जहाँ जब Adjective प्रेज का प्रयोग हुआ हो, तो देखते हैं हम एग्जाम्पल के माध्यम से कि किस तरह से यूज किया जा रहा है। The wind the writer met a girl with a basket. तो विद ए बास्केट ये क्या है? Adjective प्रेज है। तो जब Adjective प्रेज का यूज हुआ हो तो हम इसे हमेशा नाउन के बाद ही रखते हैं। सेकंड सेंटेंस में कहा गया है the player with long hair. तो प्लेयर क्या है यहाँ पर? नाउन है। विद ए लॉन्ग हेयर क्या है? Adjective प्रेज है। तो ये आ रहा है नाउन के बाद।
आगे देखते हैं she was a lady of high character ठीक है, यहाँ पर ऑफ़ हाई कैरेक्टर ये हो जाता है हमारा Adjective प्रेज और ये हो गया है हमारा नाउन ठीक। फिर सेंटेंस नंबर फोर में हमने देखा it was a night full of stars full of stars क्या है? Adjective प्रेज है। तो ये हो रहा है नाउन के बाद यूज़ आगे देखते हैं ई। सभी रूल्स को आप ध्यान से पढ़ेंगे। अगर आप चाहते हैं तो आप इन्हें नोट डाउन करके भी रख सकते हैं, इन्हें रिवाइज कर सकते हैं। और हाँ सारे रूल्स हो जाने के बाद हमें, बाद हम एक और रिवीजन भी करेंगे। और रिवीजन में सभी, यानी कि rule of noun, rule of pronoun, adjective, conjunction, preposition, इनसे रिलेटेड सभी सेंटेंस कराए जाएँगे। वैसे मैं आपको सभी एक, सभी टॉपिक के बाद एक एक्सरसाइज दे रही हूँ। अगर आप उन्हें सॉल्व करेंगे, उन्हें देखेंगे, पढ़ेंगे, अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेंगे, तो आपको यहीं से आपका रिवीजन अच्छी तरह से हो जाएगा। तो चलिए पढ़ते हैं आगे। रूल नंबर ई ई देख लेते हैं निम्नलिखित वर्ब के बाद, मतलब ये कुछ वर्ब दी गई हैं, इनके बाद यूज़ करते हैं हम हम Adjective वर्ड, जैसे कि to be, look, seem and appear. तो यहाँ पे लिखा है Kavita looks beautiful, the dog is faithful. ठीक है, तो यहाँ पर टू बी is किस लिए यूज हुआ है? टू टू बी के साथ, टू बी के लिए यहाँ पर इज़ का यूज हुआ है। Is, are, am, was, were, ये सभी वर्ब यहाँ पर यूज की जाती हैं। आगे देखते हैं rule number three, comparative degree. ये डिग्री मैं आपको डिटेल में बता चुकी हूँ, कहाँ पर हम then का यूज़ करते हैं, कहाँ पर दा का यूज़ करते हैं और कहाँ पर टू का यूज़ करते हैं, लेकिन फिर भी हम यहाँ पर एक बार डिटेल में पढ़ लेते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो कंपैरिजन ऑफ डिग्री आप वीडियो देख सकते हैं। कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग सभी जानते हैं, दो वस्तुओं, दो प्राणियों की तुलना करने के लिए किया जाता है। ठीक है, जैसे कि हमने देखा कि यहाँ पर कंपैरिजन हो रहा है she and I के बीच। सेंटेंस है हमारा she was taller than I. फिर सेकेंड सेंटेंस है she is richer than Ashok. ठीक, तो कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग दो वस्तुओं या दो प्राणियों की तुलना करने के लिए किया जाता है। अब देखते हैं कि junior, senior, inferior, superior, perior, anterior, posterior, प्रेफर, प्रेफे, प्रिफेबल का प्रयोग कंपैरेटिव डिग्री के रूप में ही होता है। सभी जानते हैं कि इनका यूज़ कंपैरेटिव डिग्री के रूप में होता है, लेकिन इनके बाद हम then का यूज़ नहीं करते हैं, हम यहाँ पर लगाते हैं टू। तो कैसे लगाते हैं हम, एग्जाम्पल देख लेते हैं। सेंटेंस है Pooja is junior to me, तो मी क्या है यहाँ पर, ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर हम then का यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम यूज़ कर रहे हैं टू का। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कुछ वर्ड मैंने आपको बता दिए हैं कि इनके बाद हम हमेशा टू का ही यूज़ करते हैं, यहाँ पर हम then का यूज़ नहीं करेंगे। आगे देखते हैं second sentence, you are senior to her. Her यहाँ पर ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। This car is superior to mine, देखिए यहाँ पर पॉजेसिव है माइन, यहाँ पर भी योर्स पॉजेसिव है। My phone is superior to yours. तो यहाँ पर देख लेते हैं आगे क्या लिखा गया है। जूनियर, सीनियर, प्रेफर, प्रेफरेबल आदि के बाद टू आता है, इनके बाद हम then का प्रयोग नहीं करते हैं। आगे बताया गया है कि टू के बाद आने वाला प्रोनाउन हमेशा ऑब्जेक्टिव केस होगा या पॉजेसिव केस होगा। जैसे कि ऊपर बता दिया गया है कि हर क्या है, ऑब्जेक्ट है, मी क्या है, ऑब्जेक्ट है, माइन है पॉजेसिव एंड योर्स है पॉजेसिव, ठीक। तो यहाँ पर बताया गया कि जूनियर, सीनियर, प्रेफर, प्रेफर और प्रीफरेबल के बाद हमेशा टू आता है। नंबर फाइव देखते हैं, निम्न Adjective सदैव पॉजिटिव डिग्री में ही प्रयोग होते हैं, इनका यूज कंपैरेटिव डिग्री में नहीं होता है। जैसे कि major, minor, inner, outer, later, former, interior, exterior etcetera. आप इन्हें अच्छे से याद कर लेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस समझना आपको मुश्किल होगा, लेकिन आप इन्हें अच्छे से याद कर लेंगे कि इनका यूज़ होता है हमेशा पॉजिटिव डिग्री में, जो ऊपर वर्ड दिए गए थे उनका यूज़ होता है हमेशा कंपैरेटिव डिग्री में टू के साथ, ठीक है। तो देखते हैं हम इन्हें पॉजिटिव डिग्री में किस तरह से बनाते हैं। यहाँ पर सेंटेंस दिया गया है she has a minor injury, तो यहाँ पर हमने कोई कंपैरेटिव वर्ड यूज़ नहीं किया है, पॉजिटिव डिग्री बनाई है। पॉजिटिव डिग्री की क्या पहचान होती है कि किसी एक पर्सन के बारे में बताया गया, बताया जाता है। तो आपने देखा कि यहाँ पर शी के बारे में बात की जा रही है, अदर कोई पर्सन एंड थिंग नहीं है यहाँ पर। सेकंड सेंटेंस है the inner part of this building is cool. तो बिल्डिंग के इनर पार्ट की बात हो रही है, यानी कि और किसी थिंग, प्लेस या फिर किसी पर्सन के बारे में बात यहाँ पर नहीं की जा रही है, तो यहाँ पर बन रही है हमारी पॉजिटिव डिग्री।
आगे देखते हैं रूल नंबर सिक्स, तुलना केवल एक ही प्रकार की वस्तुओं से की जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर बताया गया कि तुलना एक ही प्रकार की वस्तुओं से की जाती है। सेंटेंस देखते हैं, my mobile is better than my sister. ठीक है, तो my mobile is better than my sister, ये सेंटेंस आपका इनकरेक्ट है, इसे हम करेक्ट कैसे बनाते हैं? My mobile is better than that of my sister. कब? देखिए, जब तुलना केवल एक ही प्रकार की वस्तु की की जाए, वस्तुओं से की जाए, तब तब हम that of का यूज़ करते हैं। बना तो हम कंपैरेटिव डिग्री ही रहे हैं, देन का यूज़ हो रहा है, बेटर का यूज़ हो रहा है, कंपैरेटिव डिग्री है, लेकिन हम इसके साथ that of का यूज़ कर रहे हैं। ध्यान रखेंगे कब, जब तुलना केवल एक ही प्रकार की वस्तुओं से की जाती है। ठीक है, दोनों के मोबाइल की तुलना की जा रही है। आगे देखते हैं, the roads of Delhi are wider than Meerut. ठीक है, तो रोड की तुलना की जा रही है तो सेंटेंस बन जाता है the roads of Delhi are wider than those of Meerut. जब ये नाउन हमारा प्लूरल होगा तो हम दोज का यूज़ करेंगे, जब ये नाउन हमारा सिंगुलर होगा तो हम दैट का यूज़ करते हैं। सिंपल सी बात है। थर्ड सेंटेंस देख लेते हैं, this house is bigger than me. तो यहाँ पर भी हम दैट का यूज़ करने वाले हैं क्योंकि this house की बात हो रही है। This house is larger than that of mine. ठीक, तो यहाँ पर पॉजेसिव बन रहा है, माइन का यूज़ हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर बताया गया है कि then के बाद सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ that of, जो मैं आपको बता चुकी हूँ, और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हम those of का प्रयोग करते हैं। ये अभी आपने sentence number one and sentence number two में पढ़ लिया है। इस प्रकार के वाक्य में then के बाद ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग करें, बल्कि that of, those of लिख कर माइन, योर्स आदि उचित पॉजेसिव प्रोनाउन लिखें, जैसा कि यहाँ पर लिखा गया है। ठीक है, आगे देखते हैं सेंटेंस रूल नंबर सेवन में प्रेफर। प्रेफर का मतलब होता है अधिक पसंद करना। प्रेफरेबल का प्रेफरेबल का मतलब होता है अधिक अच्छा। इनका मीनिंग भी आप साथ के साथ ही याद रखेंगे। अगर मीनिंग आपको याद होता है तो आपका सेंटेंस बिल्कुल भी गलत नहीं होने वाला है। तो प्रेफर का मीनिंग होता है अधिक पसंद करना और प्रेफरेबल का मतलब होता है अधिक अच्छा। इनका प्रयोग कंपैरेटिव डिग्री में होता है तथा इनके साथ हम टू का प्रयोग करते हैं। तो किस तरह से करते हैं ये भी देख लेते हैं। सेंटेंस नंबर वन में एग्जाम्पल दिया गया है, बताया गया है कि I prefer I prefer coffee to tea. ठीक है, तो अधिक पसंद करना यहाँ पर आ गया है। करेक्ट, ये हमारा सेंटेंस बिल्कुल सही है। सेकंड सेंटेंस देखते हैं, this pen is preferable to that. तो यहाँ पर हमने देखा, जैसा कि हमने रूल में पढ़ा था कि प्रेफरेबल का मतलब होता है अधिक अच्छा और प्रेफर का मतलब होता है अधिक पसंद करना। ठीक है, इनका प्रयोग कंपैरेटिव डिग्री में होता है और इनके साथ हम यूज़ करते हैं टू का। बिल्कुल हमने ऐसा ही किया है। आगे देखते हैं rule number eight, elder, eldest. ये बिल्कुल कॉमन सी बात है, इनको हम कई बार अदर सेंटेंस में भी यूज़ करते हैं। अब जो आगे आने वाली चीज़ें हैं उन्हें उन्हें हम कई बार सेंटेंस में, जैसे कि आपका ट्रांसलेट इनटू हिंदी, इनमें भी हम यूज़, ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, इनमें भी हम इनका यूज़ करते हैं। अगर हम इन्हें यहाँ से अच्छी तरह पढ़ लेंगे तो वहाँ पर हमारी कोई मिस्टेक नहीं होने वाली है। तो देखिए यहाँ पर एल्डर, एल्डेस्ट एक ही परिवार के व्यक्तियों के लिए इनका यूज़ किया जाता है। ओल्डर, ओल्डेस्ट वस्तुओं या परिवार के बाहर के व्यक्तियों के लिए यूज़ किया जाता है। हमेशा ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि एल्डर और एल्डेस्ट का यूज़ करते हैं हम एक ही परिवार के व्यक्तियों के लिए। ओल्डर और ओल्डेस्ट का यूज़ करते हैं हम वस्तुओं या परिवार के बाहर के व्यक्तियों के लिए। तो यहाँ पर अब हम सेंटेंस पढ़ेंगे, किस तरह से इनका यूज़ करेंगे। यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर वन दिया गया है, he is my elder brother. तो एक ही फैमिली से हैं तो यूज़ किया गया है यहाँ पर elder. Ritu is the eldest daughter of her parents. तो यहाँ यहाँ पर भी एक फैमिली की बात की जा रही है तो हमने यहाँ पर यूज़ किया, यहाँ पर हमारी सुपरलेटिव डिग्री बन रही है, हमने यूज़ किया है एल्डेस्ट का। आगे देखते हैं, my sister is elder to me. यहाँ पर भी एक ही फैमिली से बिलोंग करें, my sister है, तो यहाँ पर भी हमने एल्डर का ही यूज़ किया है। आगे देखते हैं, Anjali is older than Kusum. तो यहाँ पर ये दोनों एक फैमिली से बिलोंग नहीं कर रहे हैं, कर भी रहे हैं तो यहाँ पर नहीं बताया गया है, तो इसलिए हमने यहाँ पर यूज़ किया है ओल्डर का। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है। आगे देखते हैं कि जब तुलना बताई जाए तो एल्डर के बाद हम टू तथा ओल्डर के बाद हम then लिखते हैं, यानी कि ये दोनों चीज़ें आती हैं। आपको बताया गया जब तुलना बताई जाए तो एल्डर के बाद हम टू का यूज़ करते हैं और ओल्डर के बाद हम then का यूज़ करते हैं, जैसा कि हम यहाँ पर देख पा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर हमने टू का यूज़ किया है, यहाँ पर यूज़ किया है हमने then का।
रूल नंबर नाइन देखते हैं, फर्दर एंड फार्दर। फर्दर का मीनिंग होता है इससे आगे या कुछ और, ठीक है। फर्दर का मीनिंग होता है इससे आगे या कुछ और, और फार्दर का मीनिंग होता है अधिक दूर, ठीक। मैंने ऊपर भी आपको बताया कि अगर आप मीनिंग को अच्छे से याद रख लेते हैं तो आपका सेंटेंस बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। तो Ritu made no further remark, ठीक है। तो ये क्या बताता है, यहाँ बताया गया कि रितु ने कोई टिप्पणी नहीं की या इसके आगे कुछ और नहीं कहा, हम ये भी कह सकते हैं। आगे लिखा है she further said, उसने आगे कहा, ठीक। फिर आगे सेंटेंस है, यानी कि एग्जाम्पल नंबर थ्री है, Kolkata is farther from Meerut than Delhi. तो यहाँ पर किसके बारे में बताया गया है, यहाँ पर दूरी के बारे में बताया गया है। कहा जा रहा है कि जो फार्दर है उसका यूज़ होता है दूरी बताने के लिए, डिस्टेंस के लिए यूज़ होता है, ठीक। आगे देखते हैं, इसका यूज़ बहुत ज़्यादा आपको करना होता है Grammar में। तो यहाँ पर देखते हैं लेटर, लेटेस्ट, यहाँ पर लेटर और लास्ट। तो यहाँ पर बताया गया है कि लेटर और लेटेस्ट का यूज़ हम करते हैं समय को बताने के लिए। लेटर एंड लास्ट का यूज़ हम क्रम को बताने के लिए करते हैं और स्थान को दर्शाने के लिए करते हैं। ओके, इनके अभी हम एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं और अच्छे से समझ लेते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो एक लाइक ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि लेटेस्ट यानी कि नवीनतम, न्यू, ठीक है, और लास्ट का मतलब है अंतिम यानी कि आखिरी, ठीक। तो यहाँ पर एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल दिए गए हैं, Anil came later than Ritu, Anil Ritu के बाद आया, ठीक है। तो ये क्या बता रहा है हमें, ये हमें बता रहा है समय। ऊपर बताया गया है कि समय के लिए यूज किया जाता है। आगे what is the latest fashion, तो मतलब न्यू फैशन क्या है ये कहा जा रहा है, लेटेस्ट फैशन क्या है। The Times of India gives the latest news, ये भी न्यू के लिए यूज़ किया जा रहा है। तो I hope ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और पूछ सकते हैं। यहाँ पर पढ़ते हैं हम एग्जाम्पल नंबर फोर को। The latter part of this film is very interesting. तो कहा गया है कि फिल्म का बाद वाला भाग बहुत रोचक है, ठीक है। This is the last chapter of this book. Last मतलब अंतिम।
अब पढ़ते हैं हम rule number twelve. Rule number twelve में लिखा गया है, जब एक वाक्य में दो व्यक्तियों या वस्तुओं का जिक्र हो तो पहले के लिए हम फॉर्मर तथा दूसरे के लिए हम लेटर का लेटर का यूज़ करते हैं। तो देखिए किस तरह से करते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है मिल्टन एंड सूरदास। क्या है? दोनों ही पोएट हैं। तो बताया गया है Milton and Surdas are great poet but the former former कहा गया है पहले वाले के लिए to English while the latter belong to Hindi. तो यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ पर दो पोएट के बारे में बताया गया, एक मिल्टन और एक सूरदास। तो पहले के लिए हमने यूज़ किया है द फॉर्मर और सेकंड के लिए यानी कि लास्ट वाले के लिए यूज़ किया है हमने द लेटर. ठीक है, अब हम देखते हैं रूल नंबर थर्टीन। यहाँ पर रूल नंबर थर्टीन में बताया गया है कि ईच एवरी आइदर नाइदर, यदि इनके तुरंत बाद कोई नाउन आ जाए, ठीक है, कुछ वर्ड दिए गए हैं जैसे कि ईच एवरी आइदर नाइदर, इनके तुरंत बाद नाउन आ जाए तो ये Adjective होते हैं। क्या होते हैं Adjective? ये वर्ड Adjective होते हैं। आइदर नाइदर ये सब Adjective होते हैं। परंतु यदि इनके तुरंत बाद ऑफ आदि हो तो ये प्रोनाउन कहलाते हैं। देखो एक ऑफ आ जाने से कितना डिफरेंस होता है। अगर इनके बाद नाउन आ जाए तो ये Adjective वर्ड बन जाते हैं और अगर इनके बाद ऑफ का प्रयोग हो तो ये प्रोनाउन कहलाते हैं। यहाँ पर टेबल दी गई है तो इस तरह से इनका प्रोनाउन प्रोनाउन का रूप है और इस तरह से ये Adjective के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। ईच स्टूडेंट हैज़ गोन, यहाँ पर ऑफ का यूज़ नहीं हुआ है तो नाउन से जस्ट पहले ईच का यूज़ हुआ है तो ये Adjective बन जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सेकेंड प्रोनाउन में देखते हैं each of the students has gone, तो ये हमारा प्रोनाउन बन गया है। आगे देखते हैं, ये सभी आप अपने आप से पढ़ लेंगे। उपरोक्त Adjective के साथ नाउन तथा वर्ब हमेशा सिंगुलर आती है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने देखा कि सिंगुलर वर्ब का ही यूज़ किया जा रहा है। सभी जगह आप देखते हैं बॉक्स का यूज़ हुआ है। यहाँ पर neither of the roads leads यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो एस या ई एस का यूज़ किया जा रहा है। तो यहाँ पर बताया गया है कि वर्ब नाउन तथा वर्ब हमेशा सिंगुलर ही यूज़ की जाती हैं।
अब देखिए all and whole, all and whole का प्रयोग Adjective के रूप में किस तरह से किया जाता है। सबसे पहले हम ऑल देखते हैं। ऑल का मीनिंग होता है सब या सारा, ठीक है। क्या होता है? सब या सारा। यह संख्या व मात्रा दोनों के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी कि हम कह सकते हैं काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन के साथ इनका यूज किया जाता है ऑल का। तो किस तरह से हम यूज करते हैं अभी पढ़ लेते हैं। सेकंड बताया गया है कि होल, होल मीन्स होता है संपूर्ण या सारा। ये केवल मात्रा, संपूर्णता का बोध कराते हैं, ठीक है, पूरी तरह। एग्जाम्पल पढ़ेंगे तो हमें अच्छे से समझ में आ जाएगा। All the boys were present yesterday, तो यहाँ पर दी गई है संख्या, कहा गया है ऑल द. एक और डिफरेंस देखेंगे हम, ऑल के जस्ट बाद हम दा का यूज करते हैं, ठीक है, और होल के जस्ट पहले हम दा का यूज करते हैं। ये बात भी आप हमेशा ध्यान रखेंगे। तो all the boys were present yesterday संख्या बताई गई है। All the milk has been spilt, मात्रा बताई गई है कि पूरा दूध, मात्रा के बारे में बात की गई है। The whole village was under water, तो इसी तरह से सेंटेंस दिए जाएँगे, यानी कि कहाँ पर हमें इसमें दा का यूज़ करना है, किस तरह से हमें यहाँ पर ऑल और होल का यूज़ करना है। हो सक हो सकता है यहाँ पर ऑल दे दिया जाए संख्या के लिए तो वो बिल्कुल गलत होगा, होल दे दिया जाए तो वो बिल्कुल गलत होगा। तो हमें इस तरह से इनका यूज़ करना है, हमेशा ध्यान रखना है कि दा का यूज़ हमें किस तरह से करना है। आगे बताया गया है the whole of India wept for Gandhi ji, तो पूरा भारत यानी कि पूरी तरह से संपूर्णता का बोध कराता है। The whole village was under water, पूरा गांव, ठीक है। तो यहाँ पर आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा ऑल एंड होल के बारे में। आगे देखते हैं, इसी के बारे में कहा गया है, एक नोट दिया गया है, दा को ऑल के बाद लेकिन होल से पहले रखते हैं, जैसा कि मैं अभी आपको ऊपर बता चुकी हूँ। सेकंड रूल कहता है होल के बाद यदि कोई प्रॉपर नाउन आ जाए तो द होल ऑफ लगाते हैं, फिर हम प्रॉपर नाउन का प्रयोग करते हैं। यदि ऑल के बाद पॉजेसिव प्रोनाउन जैसे कि माई, his, her etcetera आ जाए तो दा नहीं आता है। देखो बहुत डीपली आपको इसे पढ़ना होगा, बहुत ध्यान से समझना होगा। छोटे छोटे रूल हैं और यही छोटे छोटे एरर आपके एग्जाम्स में आते हैं। तो यहाँ पर एक बार फिर देख लेते हैं। बताया गया है होल का होल के बाद यदि प्रॉपर नाउन आ जाए तो द होल ऑफ फिर हम प्रॉपर नाउन को लिखते हैं। और बताया गया है कि यदि ऑल के बाद possessive pronoun mine, his, her, yours etcetera आ जाए तो दा का यूज़ नहीं किया जाता है। आगे देखते हैं, एग्जाम्पल लिखे हुए हैं किस तरह से हम इन्हें यूज़ करेंगे। All my money has lost, जैसा कि आपको बताया कि पोजेसिव प्रोनाउन हो तो हम दा का प्रयोग नहीं करते हैं, तो इसीलिए हमने यहाँ पर दा का यूज़ नहीं किया है। ऑल my friend पास, तो यही सिचुएशन बिल्कुल यहाँ पर है। आगे देखते हैं रूल नंबर फिफ्टीन। रूल थोड़े ज़्यादा हैं, थोड़ा आपको डिटेल में भी पढ़ने की ज़रूरत होगी इन्हें अच्छे से समझने के लिए। रूल नंबर फिफ्टीन देख लेते हैं। रूल नंबर फिफ्टीन में कहा गया है बोथ। जब इसे Adjective के रूप में प्रयोग करते हैं तो बोथ दा, बोथ के साथ हम दा का प्रयोग भी करते हैं। देखते हैं example, both the girls are real sister, ठीक है। She purchased both the books. तो ठीक है, हमने समझ लिया कि बोथ को जब हम Adjective के रूप में प्रयोग करते हैं तो हम बोथ के बाद दा का यूज़ करते हैं। बोथ के बाद यदि कोई प्रोनाउन हो तो हम दा नहीं लगाते हैं। कैसे? Both of them were killed, ठीक। I invited both of my friends. तो हमने देखा कि यहाँ पर बोथ के बाद प्रोनाउन का यूज़ हो रहा है तो हमने यहाँ पर दा को रिमूव कर दिया है। सिक्सटीन रूल देख लेते हैं। रूल नंबर सिक्सटीन में कहा गया है मैनी ए, बहुत सारे डाउट यहाँ पर आपके क्लियर हो रहे हैं। Many a, little, a few, ये सब ही आगे आप पढ़ने वाले हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। छोटी छोटी बातें हैं लेकिन बहुत कंफ्यूज करने वाली बातें हैं जो आपकी यहाँ पर सभी क्लियर हो जाएंगी। मैनी ए, मैनी ए का मीनिंग होता है बहुत सारे, ठीक है, अनेक। इनके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। या हम इस तरह से कहते हैं many a sing noun sing verb, इस तरह से। कोई बात नहीं, यहाँ पर हम एग्जाम्पल देखते हैं तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। Many a girl was singing, तो यहाँ पर बताया गया है कि हम सिंगुलर वर्ब का ही यूज करते हैं। Many a student speaks English, ठीक है, many a student speaks English, many लिखा है लेकिन हम यहाँ पर सिंगुलर वर्ब का यूज कर रहे हैं। आगे देखते हैं rule number seventeen, some. Some means होता है कुछ।
कुछ थोड़ा सा, ठीक है, ये संख्या व मात्रा दोनों के लिए प्रयोग किए जाते हैं, यानी कि सम का प्रयोग संख्या व मात्रा दोनों के लिए किया जाता है। एनी देख लेते हैं। एनी, एनी का मीनिंग होता है कुछ या फिर कोई, या हम इसे कह सकते हैं कि काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन दोनों के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, नेगेटिव के लिए भी यूज होता है। तो किस तरह से देखते हैं, आई हैव सम मनी, तो यहाँ पर मात्रा के लिए यूज हो रहा है। सम बॉयज आर प्लेइंग, संख्या के लिए यूज हो रहा है सम का। सी हैज नॉट, तो मैंने कहा नॉट के साथ हम एनी का यूज करेंगे। एनी मिल्क, यहाँ पर भी मात्रा का यूज किया जा रहा है। There is not any girl in the hostel, संख्या के लिए यूज किया जा रहा है। हैव यू एनी मनी, मात्रा। तो यहाँ पर हमने बत, हमें बताया जा रहा है कि सम का प्रयोग अफर्मेटिव वाक्यों के लिए, एनी का प्रयोग नेगेटिव और इंट्रोगेटिव में किया जाता है। ठीक है, तो दोनों का मीनिंग हमने यहाँ पर जान लिया है, दोनों को जान लिया है कि किस तरह से और कहाँ पर इनका यूज किया जाएगा अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में। अब पढ़ते हैं हम rule number eighteen. Rule number eighteen, the first two, the first two का मीनिंग है यहाँ पर पहले दो, इनके स्थान पर द टू फर्स्ट का प्रयोग नहीं किया जाता है, इसे नहीं करें, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि ऑर्डिनल नंबर से पहले आता है और कॉर्डिनल नंबर के बाद में। ठीक है, तो पहले हम समझ लेते हैं ऑर्डिनल नंबर क्या होता है और कार्डिनल नंबर क्या होता है। ऑर्डिनल नंबर होता है रैंक या पोजीशन के लिए यूज़ किया जाता है और कॉर्डिनल नंबर यूज़ किया जाता है क्वांटिटी के लिए। समझ में आ गया होगा ऑर्डिनल एंड कार्डिनल नंबर। ठीक है, तो देखते हैं the first two stanza are very easy, तो इस तरह से हमें इसे यूज़ करना है। द द टू फर्स्ट नहीं यूज़ करना है, हमें यूज़ करना है the first two stanzas are very easy, the first two girls are very intelligent. ठीक, आगे देखते हैं रूल नंबर नाइनटीन। जब एक वस्तु की तुलना उसी प्रकार की अनेक वस्तुओं से की जाए, ठीक, जब एक वस्तु की तुलना उसी प्रकार की अनेक वस्तु से की जाए तो कंपैरेटिव डिग्री के बाद देन एनी अदर आता है। क्या यूज होता है देन के बाद? एनी अदर, जब अनेक वस्तुओं से इनका, इनकी तुलना की जाए। तो कैसे हम सेंटेंस को बनाते हैं? Kolkata is bigger than any other city of India, यानी कि और बहुत सारी सिटीज़ जो हैं इंडिया की उनसे कंपैरिजन किया जा रहा है कोलकाता का। रूल नंबर ट्वेंटी, जब एक ही व्यक्ति के दो गुणों की तुलना की जाए तो पॉजिटिव डिग्री से पहले हम मोर का यूज़ करते हैं, कंपैरेटिव डिग्री का नहीं। तो कैसे करते हैं हम उसका यूज़ देख लेते हैं। सेंटेंस है my sister is more wise than brave. तो आपने देखा कि यहाँ पर हमने वाइज को कंपैरेटिव में यूज़ नहीं किया है, तो यहाँ पर हमने यूज़ किया है मोर का। तो सेंटेंस बन गया है हमारा my sister is more wise than brave. ठीक है, यहाँ पर हम वाइजर भी कर सकते थे क्योंकि वाइज की कंपैरेटिव डिग्री वाइजर होती है, लेकिन यहाँ पर बताया गया कि जब एक ही व्यक्ति के दो गुणों की तुलना की जाए तो पॉजिटिव डिग्री से पहले हम मोर का प्रयोग करते हैं, कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ हम यहाँ पर नहीं करते, यानी कि इसे हम वाइजर नहीं बनाएंगे। आगे देखते हैं, जब दो व्यक्तियों वस्तुओं में से किसी एक के गुण की अधिकता बताई जाए, बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। जब दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं में से किसी एक के गुण की अधिकता बताई जाए तो किस तरह से होगा इसका क्रम। सबसे पहले हम दा, फिर कंपैरेटिव डिग्री, फिर ऑफ द टू का यूज़ करते हैं। ठीक है, क्या करते हैं, सबसे पहले हम दा लगाते हैं, फिर हम यूज़ करते हैं। आप जानते हैं कि कंपैरेटिव डिग्री में हम दा का यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन एक सिचुएशन दी गई है ये, इस सिचुएशन में हम दा का यूज़ करते हैं। तो सेंटेंस बनाते हैं हम इस तरह से, Nisha is richer of the two girls. ठीक है, कंपैरेटिव डिग्री है, देन का यूज़ भी हमने यहाँ पर नहीं किया है और हमने यहाँ पर दा का यूज़ किया है। सेकेंड सेंटेंस है this boy is wiser than of the two. बहुत सारे रूल हैं आपके यहाँ पर, बहुत ध्यान से आपको पढ़ने की ज़रूरत है। इन्हें आप नोट करके रख सकते हैं अगर आपको कंफ्यूजन है। आगे देखते हैं rule number twenty two, double comparative या डबल सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग नहीं किया जाता है। डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव का डिग्री का प्रयोग नहीं किया जाता है। देखिए किस तरह से हमारा सेंटेंस इनकरेक्ट हो जाता है। He is more richer than I, यहाँ पर भी हमने मोर लगा दिया, यहाँ पर रिचर लगा दिया, तो क्या हो गया हमारा डबल कंपैरेटिव हो गया, सेंटेंस हो गया गलत। तो हमें बनाना है he is richer than I. ठीक है, तो हम डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव का यूज़ नहीं करेंगे। सुपरलेटिव का प्रयोग दो से अधिक वस्तुओं व्यक्तियों के लिए किया जाता है, पता है आपको। तो कैसे हम इसका यूज़ करते हैं, Nisha is the tallest of all girls, Kolkata is the biggest city in India.
बस कुछ ही रूल अभी आपके रह गए हैं, उसके बाद हम कुछ एग्जाम्पल पढ़ेंगे। Rule number twenty four, few, a few, the few. बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, एक ही वीडियो में आप सारी चीज़ें पढ़ने वाले हो, बहुत ही आसानी से आपको ये सारी चीज़ें समझ में आने भी वाली हैं। तो फ्यू का मीनिंग क्या होता है, सबसे पहले हम इन सब चीज़ों के मीनिंग को जानेंगे। यहाँ पर दिया गया है फ्यू। फ्यू का मीनिंग होता है लगभग कोई नहीं, शायद ही कोई, यह नेगेटिव का भाव प्रकट करता है। ओके, तो फ्यू का मतलब होता है लगभग कोई नहीं, शायद ही कोई, तो यह नेगेटिव का भाव प्रकट करता है। तो कैसे हम सेंटेंस को बनाएंगे? Few man are free from fault, कोई भी आदमी दोष रहित नहीं है। इस तरह से आपका सेंटेंस बन जाता है। तो फ्यू का मीनिंग आपको पता चल गया, किस तरह से यूज़ करना है ये भी आपको पता चल गया। अब देखते हैं अ फ्यू। अ फ्यू का मतलब होता है थोड़े से या बहुत कम या फिर काम चलाओ या फिर मात्र कुछ ही। ठीक, तो सेंटेंस को देखते हैं। She spoke a few word and went away. ठीक है, वह थोड़े से शब्द बोली और चली गई। ठीक है, या वह बहुत कम शब्द बोली और चली गई, ये भी कह सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमने देखा अ फ्यू का मतलब होता है थोड़े से, बहुत कम, काम चलाओ या मात्र कुछ ही। आगे देखते हैं the few. The few का मतलब होता है संख्या में, लेकिन संख्या में कुछ लेकिन सभी। ठीक है, संख्या में कुछ लेकिन सभी। The few friends I have are good, मतलब संख्या की बात की जा रही है लेकिन सभी की बात की जा रही है। मेरे जो भी थोड़े से मित्र हैं, मतलब जितने भी हैं थोड़े हैं लेकिन सभी कैसे हैं, अच्छे हैं। आगे देखते हैं, फिर यूज़ किया गया है यहाँ पर little, a little, the little, बिल्कुल वैसे ही जैसा हमने अभी ऊपर पढ़ा है। लिटिल का मतलब होता है बहुत कम, ना के बराबर, जिससे काम न चले। ठीक है, ये भी नेगेटिव का भाव दिखाता है। The pitcher had little water, घड़े में बहुत कम पानी था, या हम ये कह सकते हैं कि ना के बराबर था। ठीक, फिर पढ़ते हैं ए लिटिल। ए लिटिल का मतलब होता है बहुत कम, यानी कि काम चलाओ। ठीक, She needs a little money, उसे बहुत कम पैसे की ज़रूरत होती है, ठीक है। I have a little money, I can buy a pen, ठीक। तो यहाँ पर भी बहुत कम लेकिन काम चलो। आ गई बात समझ में। आगे देखते हैं the little का यूज़, थोड़ा सा जो भी है सब। तो she lost the little money, she she lost the little money she had. बिल्कुल वैसे ही इनका भी यूज़ है, अ फ्यू, अ फ्यू, मतलब इनका मीनिंग आपको अच्छे से समझना है। अगर आप इनका मीनिंग अच्छे से समझ पाएंगे तो आप अपने सेंटेंस को बिल्कुल सही से कर लेंगे। अब यहाँ पर दिए गए हैं कुछ एग्जाम्पल्स जो अभी आपने पढ़ा है उसी से रिलेटेड है। इस वीडियो में मैं आपको इससे रिलेटेड एक्सरसाइज नहीं दे पाई हूँ, लेकिन आगे आने वाली जो वीडियो होगी उसमें Adjective से रिलेटेड मैं एक एक्सरसाइज ज़रूर दूंगी और उसे आप सॉल्व करके देखेंगे। अगर आपकी कोई क्वेरी होगी तो आप उसे कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछेंगे। I hope आपको आपका टॉपिक क्लियर हुआ होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करेंगे और यहाँ पर जो एग्जाम्पल हैं उसे एक बार ज़रूर पढ़कर देखेंगे, ठीक है। आप सेंटेंस को अपनी कॉपी में, अपने रजिस्टर में, नोटबुक में नोट करेंगे। नोट करने के बाद आप उनके आंसर लिखने की कोशिश करेंगे। अगर आपको डाउट होता है तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय।